स्त्री हो या पुरुष, नवरात्रि में ये 7 अशुभ काम करने की गलती ना करें, वरना रूठ सकती है Maa Durga आपसे। दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। 18 मार्च से चैत्र मास के नवरात्र शुरू हो चुके हैं। इस साल चैत्र नवरात्र 8 दिन के रहेंगे, यानी कि 25 मार्च को नवरात्रि की अंतिम तिथि रहेगी। नवरात्र देवी पूजा को समर्पित होता है। इन दिनों Maa Durga के लिए व्रत, उपवास, पूजा पाठ करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। इन दिनों अधर्म करने से बचना चाहिए। जो लोग नवरात्र में अशुभ काम करते हैं उन्हें देवी की कृपा नहीं बल्कि नाराजगी का पात्र बनना पड़ता है। उनकी सभी प्रकार की पूजा निष्फल हो सकती है। पहला कार्य है सुबह देर तक ना सोएं। जी हाँ दोस्तों, नवरात्र देवी भक्ति का समय है। इन दिनों में सुबह सूर्योदय से पहले ही बिस्तर छोड़ देना चाहिए। जल्दी उठें और देवी दुर्गा की पूजा करें। सुबह देर तक सोने से देवी माँ की कृपा नहीं मिलती है। दूसरा अधर्म है कि स्त्रियों का, गुरु का और वृद्धों का अपमान ना करें। स्त्री के अपमान से देवी नाराज हो सकती हैं। साथ ही किसी वृद्ध का या फिर अपने बुजुर्ग का भी अपमान ना करें। वृद्धों का सम्मान करें, उनसे आशीर्वाद लें, इससे आपकी सभी परेशानियां दूर हो सकती हैं। तीसरा कार्य है नाखून ना काटें। जो लोग इस बात का ध्यान नहीं रखते उन्हें देवी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। चौथा कार्य है कि बाल ना कटवाएं, ना ही दाढ़ी बनाएं। शास्त्रों में कुछ काम ऐसे बताए गए हैं जिन्हें शुभ दिनों में नहीं करना चाहिए। दाढ़ी बनाना, बाल कटवाना उन्हीं कार्यों में शामिल है। नवरात्र के पवित्र दिनों में इन काम को करने से भी बचना चाहिए। पांचवा कार्य है कि नशा ना करें। शास्त्रों के अनुसार नशा करने वाला व्यक्ति कभी भी देवी देवताओं की कृपा प्राप्त नहीं कर पाता है। नशा करना एक बुरी आदत है, इससे सभी को बचना चाहिए। नवरात्र में इस बुराई से दूर ही रहना चाहिए। छठा कार्य है झूठ ना बोलें। दोस्तों, नवरात्र में झूठ बोलने से बचें, ये एक महापाप है। इसकी वजह से जीवन में परेशानियां बढ़ सकती हैं। सातवां कार्य है कि आलस्य ना करें। जैसा कि हमने आपको बताया कि सुबह के समय जल्दी उठें, लेकिन उसके अलावा पूरे दिन में भी अपने आप को आलस्य से दूर रखें। इन दिनों में आलस्य करने से कार्य में असफलता मिल सकती है। तो दोस्तों, ये थी कुछ ऐसी चीजें जो आपको जानना जरूरी था नवरात्रि में। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। देखते रहें chamatkari totke. लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।